नमस्कार साथियों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस प्रकार से UDISE plus में बच्चों को इम्पोर्ट कर सकते हैं। यदि आपको उसका पैन नंबर पता नहीं है तो उसको सर्च कर किस प्रकार से आप इम्पोर्ट करेंगे, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। सबसे पहले आपको udise plus dot G O V dot in official website पर जाना होगा। इसके लिए आप ब्राउज़र में ये टाइप करके, वेबसाइट का एड्रेस टाइप करके आप ओपन कर लीजिएगा। तो इस प्रकार से फ्रंट पेज आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर डिस्प्ले होगा या मोबाइल पर डिस्प्ले होगा। इसके बाद आपको नीचे आना है और आपको दिखाई देगा राइट कॉर्नर पर लॉगिन फॉर ऑल मॉड्यूल्स। तो आप लॉगिन फॉर ऑल मॉड्यूल्स पर क्लिक करेंगे। तो इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से ऑप्शन दिखाई देंगे। Profile and facilities, teacher module, students module. जिस मॉड्यूल में आपको काम करना है उसमें आपको लॉगिन करना होगा। तो अभी हम स्टूडेंट्स मॉड्यूल पर काम करना आपको बता रहे हैं कि आप किस प्रकार से दूसरे स्कूल से आए बच्चों को इम्पोर्ट कर सकते हैं, या फिर ऐसे बच्चे जिनका पैन नंबर आपको पता नहीं है उनको आप सर्च करके फिर इम्पोर्ट कर सकते हैं। इसकी प्रोसेस हम देखेंगे, तो बने रहें वीडियो में अंत तक। लॉगिन करने के लिए आपको सबसे पहले स्टेट सेलेक्ट करना होगी, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। तो अभी हम यहाँ पर मध्य प्रदेश सेलेक्ट करते हैं और गो पर क्लिक करेंगे। गो पर क्लिक करने के बाद अगला लॉगिन पेज आपको कुछ इस प्रकार से डिस्प्ले होगा। लिखा आएगा लॉगिन फॉर मध्य प्रदेश। आपको स्कूल का डाइस कोड और जो पासवर्ड आपको दिया गया है उससे आप लॉगिन करेंगे। तो डाइस कोड में यूज़र नेम में डाइस कोड और पासवर्ड एंटर करने के बाद कैप्चा कोड आपको एंटर करना होगा। हम एंटर कर देते हैं। इसके बाद आप लॉगिन कर लीजिएगा। कुछ समय लगेगा। लॉगिन करने के बाद आपके सामने जो अगला पेज डिस्प्ले होगा, स्टूडेंट डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। इसमें आपको करंट एकेडमिक ईयर में जाना है 2024 और 25 में। तो आप 2025 और 24। इसके बाद आपको करंट एकेडमिक ईयर 2024-25 पर क्लिक करना होगा।
जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से पूरी जानकारी डिस्प्ले होगी। ऊपर आपको स्कूल का नाम, आपका ब्लॉक, आपका डाइस कोड, स्कूल कौन सी कक्षा से कौन सी क्लास तक है, एकेडमिक ईयर, ये सारी जानकारी और यूज़र नेम, आप किस प्रकार से कौन से यूज़र से काम कर रहे हैं, स्कूल यूज़र हैं या फिर अदर, तो इस प्रकार की जानकारी आपको प्राप्त होगी। तो सबसे पहले हम देखते हैं ये जानकारी आने के बाद कि आपको बच्चे को जिनका पैन नंबर आपको पता नहीं है उनको सर्च कैसे करेंगे। इसके लिए आपको सबसे पहले left side school dashboard, school profile, इनके नीचे नीचे आपको आना है और आपको ऑप्शन दिखेगा इम्पोर्ट मॉड्यूल। इम्पोर्ट मॉड्यूल पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, import within state, import outside state, drop box, inactive student list. यदि आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं उसी राज्य में बच्चे को इम्पोर्ट करना है, उसी राज्य का बच्चा है, तो आपको विद इन स्टेट पर क्लिक करना है। यदि मध्य प्रदेश से बाहर का बच्चा है या आपके राज्य जो भी आप बिलोंग करते हैं तो आपको आउटसाइड स्टेट पर क्लिक करके गो पे क्लिक करना है, या फिर आपको ड्रॉप बॉक्स में जो स्टूडेंट हैं वहाँ सर वहाँ से भी इंपोर्ट कर सकते हैं। तो अभी हम ऐसे बच्चे जिनका PEN ID आपको पता नहीं है उनको सर्च करके इंपोर्ट करना आपको बताएंगे। इसके लिए आपको इंपोर्ट विद इन स्टेट पर क्लिक करना है। यदि आपको स्टूडेंट का PEN ID और डेट ऑफ बर्थ पता है तो आप डायरेक्ट एंटर करके गो पे क्लिक करके अपने स्कूल में बच्चे को इंपोर्ट कर सकते हैं। और यदि आपको नहीं पता है तो आपको ऊपर वाले ऑप्शन में जाना है, search by PAN, search by PAN, तो गेट पेन एंड डीओबी इस पर क्लिक करेंगे। आपको आधार नंबर और ईयर ऑफ बर्थ, आपको बच्चे का आधार नंबर लेना होगा। बच्चे का आधार आपके पास होना चाहिए। आप आधार कार्ड में बच्चे का आधार नंबर एंटर कीजिएगा। जैसे ही आप बच्चे का आधार कार्ड एंटर करेंगे उसके बाद आपसे डेट ऑफ बर्थ पूछेगा। तो बच्चे का जो डेट ऑफ बर्थ है, मान लीजिए 2011 या 2012, तो जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा आप आधार कार्ड के अनुसार एंटर कर दीजिएगा और उसके बाद सर्च पर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो देखिए आपके सामने स्टूडेंट पेन और डेट ऑफ बर्थ बच्चे का आ चुका है। इस डेट ऑफ बर्थ और PEN ID को आप कॉपी कर लीजिएगा या लिख लीजिएगा और उसके बाद आप इंपोर्ट कीजिएगा। तो हम इसको कॉपी कर लेते हैं।
कॉपी करने के बाद इसको कैंसिल कर दीजिएगा। ऊपर स्टूडेंट पेन में हम इसको पेस्ट कर देंगे और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे और उसके बाद गो पर क्लिक करेंगे। जैसे ही गो पर क्लिक करेंगे तो स्टूडेंट स्टेटस, बच्चे की पूरी जानकारी, जो भी स्टूडेंट आप इंपोर्ट करना चाहते हैं उसकी एकेडमिक जानकारी, करंट स्कूलिंग डिटेल्स आपके सामने इस प्रकार से डिस्प्ले होगी, जिसमें student name, gender, date of birth, PAN number, father name, mother name और name as per the Aadhaar, इस प्रकार से पूरी जानकारी आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगी। यदि जानकारी सही है और आप इस बच्चे को इम्पोर्ट करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा नीचे जाना होगा। जैसे ही आप नीचे जाएंगे तो आपको किस क्लास में बच्चे को इम्पोर्ट करना है, आपको उस बच्चे की अगली क्लास शो होगी, आपको बच्चे की इम्पोर्ट क्लास डिस्प्ले होगी। आपको क्लास सेलेक्ट करना है, इम्पोर्ट सेक्शन, सेक्शन सेलेक्ट करना है, ए बी सी जो भी डिस्प्ले होता है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ पर डेट ऑफ एडमिशन, जिस तारीख को बच्चे ने आपके यहाँ एडमिशन लिया है, ये फिल करने के बाद, भरने के बाद आपको इम्पोर्ट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इम्पोर्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको एक मैसेज डिस्प्ले होगा, इम्पोर्ट स्टूडेंट इम्पोर्ट सक्सेसफुली। इस प्रकार से यह स्टूडेंट आपके स्कूल में इम्पोर्ट हो जाएगा। तो आज हमने सीखा कि किस प्रकार से आप बच्चे को PEN ID से सर्च करके इम्पोर्ट कर सकते हैं और अपने स्कूल में उसको ऐड कर सकते हैं और उसकी जानकारी, उसकी प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। मिलते हैं एक बार फिर अगले वीडियो में।